नमस्कार। सितंबर 2020 का दैनिक राशिफल किस तरह की गतिविधियां हमारे सम्मुख कुंभ राशि के जातकों के लिए रख रहा है, इसकी संपूर्ण चर्चा वृतांत लेकर हम आप सभी के सम्मुख यहाँ हाजिर और उपस्थित हैं। सर्वप्रथम ग्रह गोचरीय व्यवस्थाओं का अध्ययन करेंगे और उसके बाद प्रत्येक क्षेत्र विशेष के साथ में जुड़ी हुई चर्चाएं। इस वर्ष 24 जनवरी 2020 वो तारीख थी जब शनिदेव मकरस्थ प्रवेश किए और कुंभ राशि के जातकों को साढ़े साती का प्रथम अंतराल शुरू हुआ। तो वहीं 23 सितंबर 2020 वो अति महत्वपूर्ण तारीख रहेगी जब अंतर चेतनाओं को प्रभावित करने वाले ग्रह राहु और केतु मिथुन और धनु से निकलकर वृषभ और वृश्चिक में प्रवेश करेंगे। तो सर्वप्रथम आप देखेंगे कि थर्ड हाउस जो है, तृतीय भाव जो है, यहाँ मंगल स्वराशि स्थान में ही विराजमान है। पराक्रमेश होके पराक्रम भाव में ही मंगल की स्थितियां यहाँ चलायमान। तो वहीं पर 9 सितंबर 2020 एक ऐसी तारीख जहां पर मंगल वक्री हो जाएंगे। वहीं पंचम भाव से राहु 23 सितंबर को वक्र के चलते हुए ही चतुर्थ भाव में प्रवेश करने वाले हो जाएंगे। ये दूसरा अंतराल प्रमुखता के साथ में सामने आता है। तो वहीं आप ये भी देखेंगे कि सिक्स्थ हाउस की जो पोजीशन है 13 और 14 है सितंबर ऐसी तारीख है जब चंद्रमा और शुक्र की युति संगत स्थितियां षष्ठ भाव में बनी रहेगी। रोग के अनुसार आपको इन दो दिनों में बहुत ज्यादा ध्यान देना है। इस बार हमने चंद्रमा की स्थितियों को प्रतीकात्मक तौर पर नहीं दर्शाकर यहाँ कुछ विशेष प्रयोजन से षष्ठ भाव के भीतर दिखाया है, जब दो दिनों के लिए चंद्रमा यहीं चलायमान रहने वाले होंगे। अगर आप यूरिन प्रॉन इन्फेक्शंस के साथ में अपने जीवन को देखने वाले रहे हैं, यानी कि उससे तकलीफ रही है, और वहीं शुगर संबंधी कोई भी बीमारी जो होती है वो भी गिरी रही है, तो ये दो दिन बहुत प्रमुखता से ध्यान देने के होंगे। किसी भी तरीके का ऋण देना और लेना इस समय अवॉइड करना होगा। बहरहाल मैं जब सिक्स हाउस की चर्चा करूंगा तो इसके विशेष स्थितियों में और हम चर्चा रखेंगे। वहीं सप्तम भाव में सूर्य यहाँ विराजमान 16 सितंबर तक इनकी स्थितियां रहेगी। उसके बाद में अष्टम भाव में विराजमान और चलायमान हो जाएंगे, जहां कुछ दिनों के लिए सूर्य और बुध का बुधादित्य योग भी बनेगा। बुध यहाँ 22 सितंबर तक चलायमान रहने वाले होंगे। वहीं एकादश भाव अगर आप देखते हैं तो बृहस्पति और केतु की जो युति लंबे समय से बनी हुई है, अब वो चेंज होने वाली है। केतु वृश्चिक में प्रवेश कर जाएंगे और ये तारीख रहेगी 23 सितंबर, जब राहु परिवर्तित होंगे तो सम्मिलित ही परिवर्तन इनका होता है। देवगुरु बृहस्पति मार्गी हो जाएंगे और वो तारीख है 13 सितंबर 2020। शनिदेव यहाँ द्वादश भाव में ही चलायमान है और आप ये भी पाएंगे कि 29 सितंबर तक शनिदेव वक्री ही चलने वाले होंगे। राशि भाव के अधिपति स्वयं से द्वादश होकर वक्री चलायमान हैं।
इस समय के अंदर जो कॉन्फिडेंस की पोजीशन होती है, जिस आत्मविश्वास की झलक मिलनी चाहिए, उसमें कमी रहती है। एक जो कंफ्यूज्ड स्टेट ऑफ माइंड रहती है वो परेशान न करे। इस बात पर आपको बहुत ज़्यादा एक तरह से अपनी सार्थक स्थितियों के साथ में चलना होगा। तो वहीं पर कोई भी नई जॉब के लिए आप आवेदन कर रहे हैं या एग्जिस्टिंग जॉब के अंदर ही कुछ लाभ प्राप्त करने की आपकी मंशा है, वहां पर थोड़े से सेटबैक्स आपको मिल सकते हैं। इसी वजह से स्वयं के भीतर की जो एक तरह से संगठित करने वाली शक्ति होती है उसको उजागर करके रखने का आप ज़रूर प्रयास कीजिएगा। ये एक बात। और वहीं व्यापारिक जीवन के अंदर खर्चे न बढ़ें और ऐसे खर्चे जिसकी आवश्यकता अभी इस हाल फिलहाल के समय के अंदर नहीं है, वहां से भी आपको स्वयं को बहुत ज़्यादा सावधान रखकर ही चलना होगा। ये एक प्रवृत्ति। तो वहीं आप ये भी देखेंगे कि द्वितीय यानी धन भाव के जो अधिपति हैं वो एकादश भाव के भीतर विराजमान है। तो द्वितीय भाव की स्थितियां जब लाभ भाव के साथ में जुड़ी हुई हो, भले ही राशि भाव की स्थितियां कमजोर हो, किंतु जब ये चार दस का संबंध सामने आ रहा हो तो तेरह सितंबर से लेकर तीस सितंबर तक के समय अंतराल के अंदर जो जॉब आपकी चल रही थी वहां से बेनिफिट के कुछ इंडिकेशंस रहेंगे। व्यापारिक क्षेत्र विशेष के अंदर भी ये समय सुधार की प्रवृत्तियों को लेकर आ सकता है। जो कार्य अटके हुए थे, जो रुपया और पैसा अटका हुआ था, जहां पर हमें कहीं भी किसी भी तरीके की सफलता नहीं मिल पा रही थी, ये समय उस आधार के ऊपर आपके लिए अच्छा कहा जा सकता है। तो वहीं वाणी संबंधित कार्यों में भी वृद्धि के विशेष प्रयोजन बने हुए हैं। आप कम्युनिकेशन के किसी भी फील्ड के साथ में जुड़ाव रखने वाले हैं, कंठ संबंधी किसी भी कला के क्षेत्र विशेष के साथ में आपका जुड़ाव है, तब भी ये समय बेहतर है। कुटुंबी जनों के साथ में जो बिगड़े हुए रिश्ते थे वो सुधार की ओर जा सकते हैं। एक से तेरह सितंबर तक थोड़ा सा ख्याल रखें। तेरह से तेईस सितंबर और तीस सितंबर तक वहां पर सुधार की संभावनाएं असीमित तौर के ऊपर रहेंगी। तो वहीं twenty third of September 2020 up to thirtieth of September 2020, ये सात से आठ दिन का ऐसा समय भी सामने है जो आपके लिए कंटिन्यूअस अप्रोच के अंदर लाभ को और ज़्यादा तेज़ी से बढ़ाने वाला होगा। भले ही महीने की शुरुआत में धीमापन रहे, किंतु आगे फाइनेंशियल गेन बहुत अच्छे से रहेगा। वहीं थर्ड हाउस में पराक्रम भाव में मंगल पराक्रमेश होकर विराजमान है। इसी वजह से जो आपके लिए टेक्निकल फील्ड में, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में, अनुशासन संबंधी किसी भी क्षेत्र विशेष के अंदर या फिर आप वर्दीधारी नौकरी के अंदर जुड़ाव रखने वाले हैं, कोई आपके लिए एक रिकॉग्निशन की पोजीशन लंबे समय से नहीं बन पा रही थी, आपकी रेस्पॉन्सिबिलिटी में वृद्धि नहीं हो रही थी, या आप बारंबार ये महसूस कर रहे थे कि जो मेरे रिफ्लेक्शंस हैं उसमें मैं कमी देख रहा हूँ, ये एक महीना और उसमें भी नौ से तीस सितंबर का समय अंतराल भाग्य, पराक्रम, महत्वाकांक्षा और जो जीवन के अंदर आत्मविश्वास भीतर से निकल कर आता है और कार्य के अनुभव के साथ में निकल कर आता है। देखिए, एक तो आत्मविश्वास का इंस्टेंट रिफ्लेक्शन होता है और एक आत्मविश्वास अनुभव के साथ में भीतर तक सींचा जाता है। वहां आपके लिए वृद्धि, महत्वाकांक्षाओं के ऊपर नियंत्रण रखें, भाइयों के साथ में संबंध बिगड़ने वाले नहीं हो। कॉर्पोरेट कल्चर के अंदर भाग्य का सहयोग यहाँ आपके लिए पूर्णकालिक स्तर के ऊपर बना हुआ है। तो वहीं अगर मैं चतुर्थेश की चर्चा करता हूं तो, तो चतुर्थेश यहाँ षष्ठ भाव के भीतर विराजमान रहेंगे। इसी वजह से जो मानसिक सुख है वहां थोड़ी सी कमी रह सकती है। एक प्रवृत्ति तो विशेष तौर के ऊपर आपको ये ध्यान रखनी होगी। वहीं पर ऐसे खर्चे निकल कर नहीं आए या ऐसे किसी खर्चे को पूर्ण करने के लिए आप ऋण लेने वाले नहीं हो जिसकी अभी संभावित तौर के ऊपर आपको आवश्यकता नहीं है, ये ध्यान रखिएगा। अपने फ्लैट में और अपने घर के अंदर बहुत ज़्यादा लग्जरी के लिए हम प्रयत्नशील रहते हैं, खर्चे करते चले जाते हैं। इस माह मेरा निवेदन, ऐसे सारे ही एक्सपेंसेस ड्रिवन अप्रोच से दूर रहें। जो माता स्थान के साथ में किसी कामकाज की शुरुआत करने की मंशा थी वहां पर भी भ्रम उत्पन्न हो सकते हैं, उनसे आपको थोड़ा ज्यादा संभल कर चलने की दरकार है। ये एक प्रमुख प्रवृत्ति। तो वहीं दूसरे स्तर पर आप ये भी देखेंगे कि किसी भी तरीके का व्हीकल परचेस का आपको करना है तो आप 1 से 16 सितंबर के मध्य ऐसे निर्णय ले सकते हैं। अन्यत्र स्थितियों में आपको पूर्णकालिक तौर पर रोकना चाहिए। वहीं अगर मैं पंचम भाव की चर्चा करूं, यहाँ एक महत्वपूर्ण परिवर्तन है। 23 सितंबर को राहु यहाँ चतुर्थ में प्रवेश करेंगे। इसी वजह से हृदय में थोड़ी सी उथल पुथल शुरुआत के अंदर दे सकते हैं। जो घबराहट के सिरे कई बार निकल कर आते हैं वो बढ़ सकते हैं, वहां आपको नियंत्रण की एक तरह से आवश्यकता रहेगी। तो वहीं पंचम में जाते जाते राहु आपको संतान पक्ष के साथ में किसी भी तरीके का विद्रोह नहीं देने वाले हों, आपकी क्षमताओं के ऊपर प्रश्न चिन्ह नहीं लगाने वाले हों, ये ध्यान रखिएगा। आकस्मिक धन लाभ के क्षेत्र विशेष में जो आपने पिछले कुछ महीनों के अंदर गेन किया है उस पूंजी को आप किस तरह से सहेजने की ओर जा सकते हैं, ये विचार स्वयं के भीतर रखना होगा। राहु फैसिनेशंस देते हैं, राहु ये भ्रम देते हैं कि जितना कमाया है ये तो बहुत कम है, इससे बहुत ज़्यादा कमाया जा सकता है। हम एक बार फिर से किस्मत के ऊपर भरोसा करते हैं, हम स्वयं स्वयं के ऊपर भरोसा नहीं करके जब किस्मत के ऊपर भरोसा करने लगते हैं तो ऐसे भ्रम की व्यवस्थाएं सामने आती है। इसी वजह से मेरा आपसे बारंबार करबद्ध होकर निवेदन है कि आप 23 सितंबर तक ऐसे सारे ही एक तरह से जो इन्वेस्टमेंट्स होते हैं उनसे बचकर चलने का प्रयास जरूर कीजिएगा। और वहीं आप ये भी देख पाएंगे कि जो महिलाओं ने एक तरह से फैमिली वे की तरफ जाने का रुख अपना रखा है उनके लिए समय सार्थक है, क्योंकि राहु वक्र के चलते हुए ही फिर से यहाँ चतुर्थ की ओर गमनशील रहने वाले हो जाएंगे। तो आपके लिए ये समय सार्थक तौर के ऊपर अच्छा कहा जा सकता है। जहां पर भी अज्ञात भय सताने वाले हो शिव पार्वती की उपासना आपको जरूर करनी चाहिए। ये एक मूल मंत्र अपने साथ में रखिएगा। एजुकेशन की लाइफ के अंदर भटकाव आ सकते हैं। रिलेशन के अंदर जिस रिश्ते को आपने लंबे समय से सींचा है वो कोई भी गलतफहमी का शिकार नहीं होने पाए, ये महती जिम्मेदारी आप स्वयं के साथ में लेकर चलिएगा। तो वहीं षष्ठ भाव की स्थितियां अगर आप देखते हैं तो दो तारीखों के लिए तो मैंने स्पेसिफिकली चंद्रमा के साथ में बात की थी, उसके अलावा अगर बात करता हूं तो आप ये पाएंगे कि जो एक तरह से मधुमेह जनित रोग होते हैं उनसे आपको सावधान रहकर चलना होगा। तेरह और चौदह तारीख का आप विशेष तौर के ऊपर ख्याल रखें। शत्रु यहाँ परेशान करने वाले हो सकते हैं। कई बार जो आपकी रिएक्टिव अप्रोच या लोगों को इग्नोर करके चलने की जो ताकत होती है वो कई बार विपरीत परिस्थितियों में भी लेकर आती है। वहां से सावधान रहने का प्रयास करें। एक्स्ट्रा लग्जरी के ऊपर या बिजनेस को बहुत ज़्यादा चमक और दमक देने के ऊपर आपको खर्चों से इस माह स्वयं को बचाकर रखना चाहिए। तो वहीं अगर मैं सप्तम भाव की चर्चा करता हूं तो सप्तमेश होकर सूर्य सप्तम भाव के भीतर ही विराजमान रहेंगे। इसी वजह से जो गृहस्थ जीवन के अंदर कई बार डोमिनेट करने वाली पोजीशन निकल कर आती है। देखिए, ईगो अलग है, क्लैशेस अलग है, जुड़ाव नहीं होना एक अलग बात है और अगले को पूरे अधिकार के साथ में नहीं लेकर चलना, डोमिनेट करके चलना, वो बिल्कुल अलग बात है। इस महीने आपको ऐसी प्रवृत्तियों से बचना होगा। सोलह के बाद का यानी कि सोलह सितंबर के बाद का समय अंतराल आपके लिए काफी हद तक बेहतर कहा जा सकता है। हालांकि व्यापारिक क्षेत्र के अंदर सूर्यदेव आपको एक अलग निखार देंगे, एक अलग जुड़ाव देंगे, पूरी ही ताकत के साथ में आपको आगे लेकर चलते चले जाएंगे। व्यापारिक साझेदारियों के अंदर भी ये समय आपके लिए पूर्णकालिक स्तर के ऊपर जुड़ाव की प्रवृत्तियों को लेकर आने वाला रहेगा। कहीं पर भी कोई इनकार की स्थितियां आपके सामने नहीं है। ये सप्तमेश का सप्तम भाव के अंदर होना दर्शाने वाला हो जाता है। वहीं अगर आप प्रकाश संबंधी किसी भी कामकाज, इलेक्ट्रॉनिक संबंधी किसी भी क्षेत्र के अंदर नएपन के साथ में बढ़ना चाह रहे हैं, मेरा निवेदन है आपसे कि यहाँ सिर्फ आप एक शुरुआत करें, बहुत बड़ी पूंजी निवेश करने से स्वयं को आप बचाइएगा। वहीं अष्टम भाव में अष्टमेश होकर बुध विराजित रहेंगे। अगर आप फाइनेंस के फील्ड के अंदर हायर एजुकेशन की तरफ जा रहे हैं, शेयर मार्केट में अगर आप अपने ही बूते बहुत डेप्थ का विश्लेषण लेकर आ रहे हैं, या फिर आप ऐसी कैलकुलेशंस के साथ में जीवन को संवारना चाहते हैं, विदेश में फाइनेंस के बूते जाना चाहते हैं, यानी कि फाइनेंशियल कोई भी एक तरह से एजुकेशन आपने प्राप्त की, उसके सहारे आप ऐसा कोई भी अप्लाई करने का एक मानस रख रहे हैं, तब भी बुध यहाँ वृद्धि देने वाले होंगे। बुध बुद्धि के अंदर स्थिरता भी यहाँ देंगे। तो वहीं कुछ दिनों के लिए जब सूर्य और बुध का बुधादित्य बनेगा, इस समय के अंदर आपके लिए वाणी संबंधित कार्यों के अंदर भी रिएक्टिव अप्रोच नहीं आए, ये ध्यान रखिएगा। रिसर्च और एनालिसिस संबंधी कार्य के अंदर एक से बाईस सितंबर और यूं कहूं कि पूरा ही महीना बेहतर बना हुआ है। मन में जब भी एकांत पनपने वाला हो, हम ये समझ लें कि हमारे लिए जो रिसर्च खोजबीन का कामकाज है अब वृद्धि के सरोकार लेकर आएगा।
तो वहीं भाग्येश की प्रवृत्तियों को आप देखें, भाग्य इस महीने आपके लिए कमजोर रहेगा। 27 दिनों तक भाग्य से उस सहयोग की आप उम्मीद नहीं करें, कर्मशीलता को ज्यादा लेकर आगे चलिएगा और वहीं पर आध्यात्मिक चिंतन के ऊपर भौतिक चिंतन बहुत ज़्यादा हावी रहेगा। भौतिक चिंतन कई बार चिंताओं को जन्म देने वाला हो जाता है, उससे भी आपको स्वयं को बचाकर चलना चाहिए। तो वहीं पर हायर एजुकेशन के अंदर जो डिस्ट्रैक्शंस कई बार निकल कर आते हैं वो भी आपको परेशान कर सकते हैं। अनुभव धोखा नहीं दे, इस महीने आप संभल कर चलिएगा। कुल जमा जोड़ कुंभ राशि के जातकों के लिए ये महीना बहुत अधिक संभल कर चलने वाला, स्वयं के कैलकुलेशंस के ऊपर आपको फिर से सोच विचार कर चलना और जहां पर भी भ्रम हो वहां रुक जाना, इंतजार करना कि वो भ्रम स्पष्टता कब लेकर आ रहा है। तो वहीं अगर दशम भाव के बारे में हम बात करें तो दशमेश होकर मंगल आपके पराक्रम को बढ़ा रहे हैं और पराक्रम में विराजमान है और आठवीं दृष्टि से यहाँ दशम भाव को देखने वाले भी हैं। इस महीने नौकरी पेशा जीवन के अंदर अगर आप संकुचित नहीं होकर एक तरह से अपने अनुभव के आधार पर चलते हैं, निर्भीक स्थितियों के ऊपर चलते हैं, तो स्वयं को आगे भी बढ़ा पाएंगे, अपनी पोजीशंस को री एस्टेब्लिश भी कर पाएंगे। सेल्फ डिसिप्लिन की है इस महीने की। आप जितना डिसिप्लिन के साथ, टाइम बाउंडेड अप्रोच के साथ व्यापार और नौकरी में चलते हैं, उतना ही स्वयं के लिए गणनाओं को सार्थक रखने वाले होंगे। ये एक महत्वपूर्ण प्रवृत्ति। तो वहीं इच्छा शक्ति का भाव दूर दूर तक भी आपके लिए नहीं है, ये भी ज़रूर आप ख्याल रखिएगा। और वहीं आपको ये भी देखना होगा कि प्रबंधन संबंधी कामकाज के अंदर जो आपने एक्सपीरियंस हासिल किया है अब वो यहाँ काम आएगा। वर्किंग एक्सपर्टीज और लॉयल पोजीशन बिजनेस, परिवार और प्रोफेशनल लाइफ तीनों के अंदर ही एक तरह से आपको स्टेबल मोड देकर रखने वाली होगी। संघर्ष में सकारात्मकता निरंतर मौजूद है। एक संघर्ष वो होता है कि जहां कोई रास्ता दिखाई नहीं दे, और एक संघर्ष वो होता है कि जहां रास्ते दिखाई दे रहे हैं किंतु रास्ते से पार मंजिल बहुत दूर है। ये महीना उस स्तर पर इशारा कर रहा है। तो वहीं एकादश भाव में जो ये बृहस्पति केतु की युति संगत स्थितियां हैं परिवर्तित हो जाएंगी। 23 सितंबर को केतु जब वृश्चिक में प्रवेश करेंगे, आपको कामकाज में तीव्रता और कहीं न कहीं ऐसे डिसीजंस के लिए बाध्य करेंगे जिनकी आवश्यकताएं आपको अभी नहीं है। वहीं एकादश में बृहस्पति की स्थितियां मार्गी हो चुकी होंगी, इसी वजह से सर्वांगीण लाभ की झलक आपको देखने को मिलेगी। सर्वांगीण लाभ मिलना अलग बात है, सर्वांगीण लाभ की झलक मिलना बिल्कुल अलग बात है। संतान पक्ष के साथ रिश्तों में सुधार की गुंजाइश के साथ में आप जरूर चलिएगा, मेरा ये आपसे निवेदन है। शेयर मार्केट में लंबे समय का निवेश यहाँ पर हितगामी हो सकता है। प्रॉफिट बुक कर लिया है तो यहाँ शुरुआत के स्तर के ऊपर आपको रोक कर ही चलने में समझदारी दर्शानी चाहिए।
वहीं अगर मैं द्वादश भाव की चर्चा करता हूं तो आप ये पाएंगे कि द्वादशेश स्वयं शनिदेव जब यहाँ वक्री चल रहे हों तो जो विदेश संबंधी तकनीक के साथ में जुड़े हुए कार्य होते हैं वहां पर आपके लिए बेनिफिट निकल कर आने वाले हो सकते हैं। स्थायित्व में वृद्धि हो सकती है, बशर्ते कि आप खुद को बहुत ज़्यादा तीव्रगामी करके चलने वाले नहीं हों। अपनी सोच में स्थिरता आप ज़रूर रखने वाले रहें। शनिदेव जब यहाँ द्वादश भाव के भीतर विराजमान हो तो आपके लिए कोर्ट कचहरी संबंधित कोई भी मामला चल रहे थे वहां अज्ञात भय दूर होंगे। स्पष्टता के साथ में कुछ संकेत आपके सम्मुख आ सकते हैं। तो ये था कुंभ राशि के जातकों के लिए सितंबर 2020 का मासिक राशिफल। हम ऐसे ही चर्चाओं के साथ में निरंतर हाजिर होते रहेंगे। धन्यवाद और कोटिशः आभार।